Hello dear students, welcome to PVR study. तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है, आप क्लास नाइन्थ के इस समय मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं, एक्सरसाइज चल रहा है आपका 7.4 आज चलेगा, 7.3 खत्म हो गया। मैंने दो क्वेश्चन होमवर्क दिया, आप लोग उसको करना, नहीं आएगा तो बताना। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसमें बहुत ही सिंपल सा है, वेरी सिंपल है। कह रहा है कि दर्शाइए कि समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है। कर्ण मतलब हाइपोटेनियस। आपको पता है कि जब हम एक राइट एंगल बनाते हैं, समकोण बनाते हैं, ये इधर साइड आप देखो तो इसमें एक ही एंगल होता है जो बहुत मतलब सबसे बड़ा होता है, है ना। वो कितना होता है, 90 का होता है। ये कितने का है, 90 अंश का है। तो ये हमसे ये पूछ रहा है कि भाई सिद्ध करो कि ये जो लंबी वाली भुजा ये सबसे बड़ी होती है। वो तो सबको पता है कि किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, लेकिन हमें इसको क्या करना है, प्रूव करना है। तो चलिए क्या करेंगे, हम इसको प्रूव करते हैं। इधर साइड में आप लिखो हल, दिख तो रहा ना यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं ना। ये यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड सबके लिए इंपॉर्टेंट है, चूंकि एनसीईआरटी पैटर्न जो है वो दोनों में होता है। सीबीएसई में ओनली इंग्लिश में क्वेश्चन होगा, बस इतना ही डिफरेंस है। देखो सबसे पहले हम मानेंगे let's a triangle ABC, ऐसे बोलते हैं ना इंग्लिश में, हम लेकिन हिंदी में लिखवाएंगे। आप लोग लिखो, माना माना त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है, या फिर ऐसे लिख लो माना, हाँ त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है, ठीक है। ये मैंने मान लिया, उसको बना लिया। ये क्या है, एक समकोण त्रिभुज है। और नीचे लिख लो और आगे, जिसका कोण बी, जिसका कोण बी समकोण है। क्या है, समकोण है, मतलब 90 अंश है। हमने बना लिया कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण भी क्या है, समकोण है, इतना सबको पता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर angle A plus angle B plus angle C equal 180 कर सकते हैं। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ये त्रिभुज की एक परिमेय होती है, आप सभी ने पढ़ा होगा। कोष्टक में रीजन लिख लो, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग, तीनों अंतः कोणों का योग क्या होता है भाई, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल होता है 180। ये सिंपल सा मैंने लिख दिया बस, बाकी इसमें नया कुछ तो किया नहीं। आ, इसको मैं नीचे लिख देता हूँ, क्लियर हो जाए आपको, कोई डाउट ना रह जाए। ये लो, ठीक है। अब हम एक काम कर सकते हैं, एंगल ए छोड़ दो, एंगल बी का मान हम 90 रख सकते हैं इसमें से, चूंकि इसमें से 90 दिया है। और दूसरा जो है एंगल सी, देखो एंगल सी को भी तुम क्या करोगे, ऐसे लिख दोगे 180। फाइनल में अगर आप यहाँ से angle A plus angle C निकालोगे तो आपको 180 माइनस 90 मिलेगा, मतलब angle A plus angle C equal 90। यहाँ से आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि हमारा जो कोण सी और ए है दोनों को मिला करके 90 अंश हो रहा है, दोनों को जोड़ने के बाद क्या होगा, 90 होगा। लेकिन जो एंगल बी है वो अकेले ही 90 है, यानी कहने का ये मतलब है इन दोनों के योगफल के बराबर है वो।
है ना। सभी को समझ में आ रहा ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। चलो इतना लिख लिए, अब कोई दिक्कत नहीं ना, इतना हो गया। चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर वीडियो रोक के लिख लो, बहुत जल्दी करो भाई, देर मत करो चूंकि टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है। इतना होने के बाद आपको कुछ लाइनें लिखना है स्पष्टीकरण में, मैं बोल रहा हूँ लिख लो। लिखो, अतः सबसे बड़ा कोण बी है, अतः सबसे बड़ा कोण बी है, भाई नीचे लिखोगे तुम लोग, हाँ। अतः सबसे बड़ा कोण बी है क्योंकि ये 90 अंश है, क्योंकि ये 90 अंश है, जबकि, जबकि angle A plus angle C equal 90 है। क्या है? Angle A plus C equal 90 है, मतलब कि दोनों का योग क्या है, 90 है, मतलब दोनों का, ओ सॉरी, हाँ, मतलब दोनों न्यून कोण होंगे। क्या होंगे? न्यून कोण होंगे। भाई सिंपल सी बात है, अगर दो कोणों का योगफल 90 है तो दोनों न्यून कोण हैं। न्यून कोण वो होते हैं जो, अ, 90 से कम होते हैं, एक 1 डिग्री से लेकर के 89 तक होते हैं। तो अगर पहला कोण हम एक मान सकते हैं, दूसरा 89 भी मान सकते हैं, दोनों मतलब न्यून कोण है। इतना हो गया, जो प्रूव करना वो चीज़ मैं बता रहा हूँ, ध्यान दो। अब आगे आप लिखोगे एसी सबसे बड़ी भुजा होगी, हमें वही तो सिद्ध करना था ना। नीचे लिखो अतः एसी सबसे बड़ी भुजा होगी क्योंकि एसी सबसे बड़ी भुजा होगी क्योंकि किसी त्रिभुज में, किसी त्रिभुज में सबसे बड़े कोण के सामने की भुजा, सबसे बड़े कोण के सामने की भुजा सबसे बड़ी होती है। ये मैंने सीपीसीटी रूल में पढ़ाया था, अगर नहीं देखे हो तो कमेंट करके बताओ, हम आपको दिखा देंगे, उसको जरूर देख लेना। डिस्क्रिप्शन में देखो, हो सकता है लिंक अभी आपको मिल जाए तो उसे देख लीजिए, ठीक है। ये सबसे बड़ा कोण 90 है, इसके सामने की जो एंगल होगा वो क्या है, एसी है, और एसी क्या होगी, सबसे बड़ी भुजा होगी। अगर ये सबसे छोटा कोण है तो इसके सामने की भुजा सबसे छोटी भुजा मानी जाएगी। ये मैंने आपको पढ़ाया था जब एंगल की प्रॉपर्टी पढ़ाया था, उसमें बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया था। स्टार्टिंग में जब समबाहु विषमबाहु त्रिभुज बताया था उसमें बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया था, है ना। तो बच्चा आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो। वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट करो। आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बता दिया था, आज सेकंड है। कह रहा कि आकृति 7.48 में, यानी कि ये जो आकृति है इसी आकृति की बात कर रहा हूँ फिगर की, चूंकि बुक में 7.48 है इसलिए यहाँ पे लिखा है। त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं ए बी और ए सी को क्रमशः भुजाओं पी और सॉरी बिंदुओं पी और क्यू तक बढ़ाया गया है। समझने की कोशिश करिए। कह रहा कि साथ ही P B C is लेस देन, मतलब कि पीबीसी क्या है, छोटा है, एंगल पीबीसी छोटा है किससे, एंगल क्यूसीबी से। तो कह रहा कि दर्शाइए, क्या दर्शाइए कि AC is greater than AB, मतलब एसी क्या है बच्चा, एसी बड़ा है और एबी छोटा है, ये हमें प्रूव करना है। चलिए जो हमें दिया है हम उसको कर लेते हैं उसी के अकॉर्डिंग। इसके पहले जो बच्चे बेसिक कॉन्सेप्ट वाला नहीं देखे वो जरूर देख लें, क्योंकि उनको नहीं समझ में आएगा तो वो उनको दिक्कत हो जाएगी। जैसे रैखिक युग्म क्या होता है, आज इसमें इसका प्रयोग होगा। इसका सोल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होता है, ऊपर साइड में मैं लिख रहा हूँ, आप लोग ध्यान दो। देखो इसमें अगर आप एक चीज़ देखो तो बच्चा यहाँ पे एक एंगल बन रहा है ना, एक एंगल यहाँ बन रहा है, एक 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 यहाँ बन रहा है। ये हम सबको पता है, पता है ना। और हमें ये भी पता है कि बच्चा ये जो कोण है ये और ये कोण, ये दोनों कौन से कोण हैं, एक ही रेखा पर बने कोण रैखिक युग्म कहलाते हैं, लीनियर पेयर कहलाते हैं, है ना। नीरज कुमार बेटा आपका इंटरनेट धीमा चल रहा है, आप अपना इंटरनेट ठीक कर लो। हाँ चलो, तो हम यहाँ पे हल शुरू करेंगे। इसे हम लिख सकते हैं एंगल ए बी सी, क्या करोगे, angle A B C plus P B C, मतलब ये एंगल ए बी सी, मतलब दिख रहा है इधर साइड में कि नहीं? नहीं दिखेगा तो बता देना, टेंशन मत लेना। हाँ दिख रहा है ना, मतलब ये कोण, ये ये बी कोण और कह रहा पी बी सी, मतलब ये वाला कोण, ये एक प्रकार से अगर यहाँ पर हम नाम दे दें तो आप ये मान लो इसको मैंने पी वन लिख दिया, इसको पी टू, यानी एंगल जो पी वन और पी टू है ये क्या होगा भैया, पी वन और पी टू जो है ये दोनों रैखिक युग्म होंगे। तो तुम इसको लिख सकते हो angle A B C plus angle P B C equal one eighty. क्या सभी स्टूडेंट्स को दिक्कत हो रही? सभी बच्चे बताओ, क्या सभी को ब्लर दिख रहा है? बोलो भाई, सभी को ब्लर दिख रहा है या फिर क्लियर है? नहीं तो फिर मैं पढ़ाऊं, डिस्टर्ब ना हो। शिवानी यादव क्या दिक्कत हो रही बताइए, सभी बच्चे जवाब दो भाई, जल्दी करो, बहुत जल्दी फास्ट कमेंट करो। ये हो गया, ये क्यों हुआ, रीजन लिख लो, रैखिक युग्म से या फिर बाइलिनियर पेयर है ना, कैसे, लीनियर पेयर।
इसका मतलब सब कुछ क्लियर है, सब कुछ सही है। जिन बच्चों का इंटरनेट धीमा है उनको ब्लर दिख रहा है। बच्चा स्क्रीन पे टच करो, ऊपर तीन बिंदु आएगा दाहिनी साइड में, तीन डॉट बिंदी पे टच करोगे क्वालिटी का ऑप्शन आएगा, आप क्वालिटी चेंज कर लो, ठीक है, क्वालिटी चेंज कर लो, बेहतर हो जाएगा, क्वालिटी चेंज कर लो। आ, बाकी कैमरा मैं थोड़ा सा और क्लियर कर देता हूँ, कोशिश करता हूँ। कैमरा एक मिनट, ये लो मैं कैमरा थोड़ा और पोंछ देता हूँ भाई, लेंस इसका थोड़ा सा और साफ हो जाए, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं होगा, आप और चेंज कर लो। हाँ चलो, ये रखिए क्योंकि मुझसे हो गया। इसमें अगर हम ए बी सी का मान निकालें तो angle A B C equal एक सौ अस्सी माइनस एंगल पी बी सी। बोलो ये हो सकता है कि नहीं हो सकता ना भाई? मैंने इसको ऐसे लिख लिया, ये पी बी सी को उधर ट्रांसफर कर दिया तो इसमें से घट गया। अब ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया। क्या हो गया ये? समीकरण नंबर एक। हमें याद रखना है कि हमें ए सी को बड़ा सिद्ध करना है, ए बी को छोटा प्रूव करना है इस ट्रायंगल के माध्यम से। ये हो गया। इसमें हम एक काम और कर सकते हैं, जैसे हमने इधर लिया था ए बी सी और ये पी बी सी, यानी पी वन और पी टू कोण जैसे मैंने लिया था ना, उसी तरह से अगर हम इसको क्यू वन और इसको क्यू टू मान लें तो देखो वही कंडीशन दूसरी साइड भी है। बोलो है कि नहीं भैया? इधर भी रैखिक कोण बन रहे हैं दोनों, उधर भी तो रैखिक कोण बन रहे हैं ना, बन रहे हैं ना, तो तुम इधर भी तो ऐसे लिख सकते हो। क्या लिखोगे? एंगल ए सी बी लिखो, angle A C B plus angle Q C और बी इक्वल एक सौ अस्सी, ब्रैकेट में रीजन वही हो जाएगा रैखिक युग्म, ठीक है। ये भी क्या है? रैखिक युग्म है ना, बात समझ में आई? यानी ये भी रैखिक युग्म के तहत 180 हो गया। इसमें से भी हम क्या करेंगे बच्चा, ए सी बी का मान निकाल लेंगे, angle A C B equal निकालोगे एक सौ अस्सी माइनस क्यू सी बी। ये इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया। ये क्या हो गया? समीकरण नंबर दो। जल्दी से लिख लो। देखो ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तो अगला चैप्टर आसान है। जो भी नए बच्चे जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा टफ है, आपको थोड़ा गड़बड़ लग रहा होगा, लेकिन ये थोड़ा सा टफ है, दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर आपने रैखिक युग्म नहीं पढ़ा है तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए कमेंट करके बताना, पिछला वीडियो जरूर देखना, प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, ठीक है। जब कोई दो कोण एक ही रेखा पे बनते हैं तो वो रैखिक युग्म कहलाते हैं या फिर लीनियर पेयर कहे जाते हैं, और उनका योगफल हमेशा 180 अंश होता है, क्योंकि 180 अंश का कोण एकदम सीधा होता है, जिसे स्ट्रेट एंगल बोलते हैं। ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, ये ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और है, तुम यहाँ देखो पी बी सी, यहाँ देखो angle P B C is less than angle Q C B, ये है, बोलो है कि नहीं, ये है ना। क्यों है ये? कोष्टक में लिखो गिवन, दिया है। क्या ये दिया है? देखो यहाँ पे ये दिया था। अब हम क्या कर सकते हैं, देखो हम एक काम करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे, नीचे दिख तो रहा है ना सभी को, आ, लेकिन हम लिख लूँ कि ना लिखूँ, मिटा के लिखूँ, लेकिन मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ। देखो यहाँ पे मैं लिखूंगा 180 माइनस, क्या लिखूंगा पता है, पीबीसी। अब ये क्यों लिख रहा हूँ भी बताऊंगा, थोड़ा सा रुकना, पीबीसी, थोड़ा सा रुकना, मैं बताऊंगा ऐसा क्यों बना रहा हूँ। ये क्या है, बड़ा का चिन्ह है, मतलब ये क्या है, बड़ा इधर वाला। आगे देखो 180 माइनस क्यू सी बी, मतलब एंगल क्यू सी बी। अब देखो आप ये पूछोगे इसको मैं क्यों लिखा, नीचे दिख रहा है कि नहीं बता दो, नीचे आ रहा क्लियर कि नहीं आ रहा है? नहीं आ रहा तो मैं नीचे कर दूं कैमरा, बोलो जल्दी फट से बोलो, आ रहा नीचे कि नहीं आ रहा भाई, बोलोगे नहीं तो टाइम लगेगा। देखो इसको हम लिख सकते हैं, ऐसा क्यों किया हमने, क्योंकि हमें ये एसी को बड़ा एबी को छोटा दिखाना है, तो हमें क्या करना होगा, हमें क्या करना होगा, हमें ये कोण भी तो बड़ा दिखाना होगा ना यार। अगर कोण बड़ा दिखाना होगा तभी तो ये बड़ा आएगा ना बाबू। तो क्या करेंगे, हम एसी के सामने का कोण बड़ा सिद्ध कर देंगे और ए बी के सामने का जो कोण है उधर सी वाला उसको क्या करेंगे, छोटा सिद्ध कर देंगे, बस हो गया। क्योंकि बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ी होती है, छोटे कोण के सामने की भुजा छोटी होती है, इसको हमने प्रमेय में पढ़ लिया है। इतना हो गया। अब एक चीज यहाँ पे ध्यान दो, एक चीज ध्यान दो, यहाँ पे मैं इसके अंदर मैं कर रहा हूँ थोड़ी चीज, उसको देखो ध्यान से, यहाँ पे ध्यान दो। जैसे मान लो 180 है ना, इसमें से मैंने 7 घटाया और कुछ आया होगा, हाँ, और 180 से अगर मैंने 10 घटाया फिर भी कुछ आया होगा। तो मुझे ये बताओ कि इसमें बड़ी गिनती आएगी। भैया एक में तो तुम 7 घटा रहे हो, दूसरे में तुम 10 घटा रहे हो, तो जो शेषफल आएगा किसमें ज़्यादा आएगा, इसमें वाले में या इसमें वाले में? तो तुम कहोगे जिसमें से हमने कम घटाया उसमें क्या आएगा, शेषफल ज़्यादा आएगा। सिंपल सी बात है, इसमें 173 आएगा, इसमें 170 आएगा। बोलो ऐसे ही तो है ना, ऐसे ही है ना। चूंकि वैसे यहाँ पे कंडीशन है, देखो 180 से पीबीसी घटाया जा रहा है और 180 से क्यूसीबी घटाया जा रहा है। चूंकि कह रहा था यहाँ क्वेश्चन में कि जो पीबीसी है वो बड़ा है और क्यूबीसी क्या है, सॉरी क्यू सी बी क्या है, छोटा है। कह रहा था ये बड़ा ये छोटा है, तो भैया अगर हम छोटका घटाएंगे, भाई ये छोटा है तो जो छोटा है अगर उसको हम घटाएंगे तो जो मिलेगा वो बड़ा मिलेगा ना। बोलो, जैसे यहाँ पे देखो, अगर हम छोटी गिनती घटाएंगे तो जो मिलेगा वो बड़ा रहेगा ना, ज़्यादा रहेगा ना। जबकि बड़ी गिनती से अगर हम घटाएंगे कोई बड़ी गिनती, सॉरी गिनती समान है, दोनों में 180 है, इसमें से अगर हम बड़ी गिनती घटाएंगे तो जो आएगा वो छोटा आएगा, इसलिए ये क्या हो गया, बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया। अब तुम ये काम कर सकते हो, समीकरण एक अगर देखो तो 180 माइनस पी बी सी, ये 180 माइनस पी बी सी है ना, 180 माइनस पी बी सी, मतलब तुम ए बी सी लिख सकते हो इसकी जगह पे। नीचे मैं कैमरा करके दिखा दे रहा हूँ, एक बार देख लो फिर मैं पूरा दिखा दूंगा, ठीक है। नीचे कैमरा करके दिखा दे रहा हूँ, पूरा लिख दूंगा। चलो अब हम इसकी जगह पे समीकरण एक से लिख सकता हूँ एंगल ए बी सी, और ये ऐसे ग्रेटर देन, ध्यान देना समीकरण दो से अगर इसको तुम मिलाओ तो ए सी बी है, क्या बच्चा, एंगल ए सी बी। यहां से ये प्रूव हो गया कि एंगल सी, ओ सॉरी सॉरी नहीं फिर भी ठीक है, एंगल सी जो है वो क्या है, छोटा एंगल बी बड़ा है। हाँ, एंगल सी छोटा एंगल बी क्या है, बड़ा है। यानी कि अब तुम यहां पे समझो एंगल बी बड़ा है ना, यहां पे हमें सीधे क्या करना है यार, ए बी सी था ना, हाँ ठीक है, और वो क्या था, ए सी बी था, ठीक है, नो प्रॉब्लम। यहां से हम दिखा सकते हैं अतः, अब यहाँ पे देखो ए बी सी, कोण को देखो, अब कोण को देखो, वहां से समझो ए बी सी और ए सी बी क्या है वो सब जल्दी देखो और फिर इसको उतारो पहले, फिर मैं आगे बताता हूँ। नीचे दिख रहा है कि नहीं, ऊपर कट रहा होगा ना, इतना कर लो, आ गया उत्तर आ गया, बस थोड़ा सा बचा है, एकदम हल्का सा बचा है। नहीं दिख रहा होगा तो बता देना, मैं और ऊपर कर दूंगा, दूर कर दूंगा। ये ऊपर इतना ही लिखा गया था, ठीक। चलो लिख लिए सभी बच्चे, जल्दी से लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं इसको मिटाऊं। जल्दी करो भाई, बहुत जल्दी करो, फटाफट करो, ठीक है। तो आगे बढ़ें। ए सी बी कोण क्या हो गया, बड़ा हो गया, ए बी सी वाला बड़ा हो गया, ए सी बी छोटा हो गया, ठीक है, ओके। अब देखो, अब देखो, अब ध्यान दो आप लोग, ध्यान दो। यहाँ पे हमने कोण को बड़ा सिद्ध किया है। क्या सिद्ध किया, कोण को बड़ा सिद्ध किया कि जो एंगल बी है बच्चा ये बड़ा है, ये इधर वाला सी जो है छोटा है, या फिर ऐसे कह लो Q1 बड़ा है, Q2 क्या है, ओ सॉरी P1 बड़ा है, Q1 छोटा है, ठीक है। हमने पढ़ा था जब इसका परगुण पढ़ा था, या फिर ऐसा कह लो कि त्रिभुज का गुण पढ़ा था, उसमें ये पढ़ा था कि बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ी होती है, है ना। लार्जर जो एंगल होता है उसकी अपोजिट साइड क्या होती है, लार्जर होती है। तो भैया बी के सामने की भुजा क्या है, ए सी है, ये बड़ी होगी। और दूसरा अगर बात करें सी, तो कोण सी के सामने की भुजा ए बी है, ए बी क्या होगी, छोटी होगी। तो तुम नीचे इसके लिख सकते हो क्या, नीचे दिख तो रहा है ना, मैं यही लिखवा दूं क्या, नीचे लिख लो, नीचे लिख लो, मैं थोड़ा और दूर कर दे रहा हूँ कैमरा, ये लो मैं थोड़ा दूर कर दे रहा हूँ और थोड़ा सा दूर। चलो अब ऊपर भी आएगा, नीचे भी आएगा, सब कुछ आएगा, थोड़ा इधर उधर कट भले जाएगा लेकिन सब आएगा। चलो हम यहाँ लिख सकते हैं A C is greater than A B, ठीक है, ये हम लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं। जल्दी फट से सभी बच्चे समझ लो, बहुत जल्दी करो। चलो ओके गुड, ओके चलो जल्दी करो भाई, फटाफट करो, लिख लो, ये हो गया। इसके बाद कुछ मैं आपको स्पष्टीकरण लिखवा दूं यहाँ पे तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि कुछ बच्चे यहाँ पे समझ नहीं पा रहे होंगे, वैसे तो मैंने समझाया है, ठीक है, जल्दी करो। वैसे मैंने सब घटाया, कुछ बताना नहीं है, एक बार मैं फिर से समझा दे रहा हूँ, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन कह रहा है कि आकृति 7.48 में एंगल ABC की भुजाओं AB और AC को क्रमशः बिंदु P और Q तक बढ़ाया गया है। ये एंगल दिया था जिसका नाम ABC था, इनकी भुजा जो ये वाली थी B वाली, इसको P तक खींचा गया और C को Q तक खींचा गया है, ठीक है। उसके बाद क्या करने को बोल रहा है, उसके बाद बच्चा ये बोल रहा है कि साथ ही PBC क्या है, छोटा है, QCB बड़ा है, ये तो दिया है। कह दर्शाइए, दिखाइए कि AC बड़ा है, AB छोटा है, है ना। तो हमने क्या किया, रैखिक युग्म लगा दिया, चूंकि ये कोण B और ये ऐसे अगर बात करें जो मैंने नया सा बनाया है वो क्या है, angle P1 and angle P2। Angle P1 and P2 क्या है भैया, P1 और P2 क्या है, दोनों रैखिक युग्म बना रहे हैं क्योंकि दोनों BC एक ही रेखा पे बने हैं। BC क्या है, एक समान रेखा है ना, दोनों एक ही रेखा किस पे बने हैं, BC पे बने हैं, है ना। चलो ओके, तो भाई PVR STUDY team के मेंबर आप कहाँ थे अभी तक, बहुत देर में आए हैं आप, हो गया ना। चलिए तो ये हो गया।
इसी तरह से इधर भी रैखिक युग्म बन रहा है, ये कोण Q one and Q two ये भी क्या कर रहे हैं, लीनियर पेयर बना रहे हैं। तो मैंने पहले लीनियर पेयर को लिख दिया, जोड़ के 180 लिख दिया, उसके बाद यहाँ से ए बी सी का मान निकाला, one eighty minus P B C हो गया, और दूसरे से भी एक समीकरण बन गया, दो इक्वेशन बन गए, दोनों को मैंने क्या किया, दोनों इक्वेशन का यूज करके जो दिया था उसकी सहायता से मैंने इसको प्रूव कर दिया। अगर आपको समझ में नहीं आया वीडियो को बैक करके फिर से देखिए, पूरा देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। चूंकि ये बहुत आसान क्वेश्चन नहीं है, जो बच्चे बहुत ही दिल से पढ़ेंगे ये उनको ही आएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव मैंने लिखे हैं आपके सामने, आप देखिए यहाँ पे लिखा है आकृति 7.51 में, ऐसा बुक में क्वेश्चन था इसलिए मैंने वैसे लिख लिया, और वो आकृति ये है जो नीचे बनी है। इसमें क्या दिया है पहले आपको ये चीज़ समझना है, उसके बाद में क्या करना है वो हम आगे करेंगे। कह रहा है कि इसमें P R is greater than P Q, इस चिन्ह का मतलब होता है जिधर इसके दो मुँह होता है उसका मतलब होता है बड़ा है, और वैसे सीबीएसई वाले अच्छे से जानते होंगे। तो इनका ये मतलब है कि जो पी आर है, मतलब ये लाइन ये पी क्यू से बड़ी है, बड़ी छोटी का मतलब ऐसे जान लो, अगर ये पी आर है तो ये पी क्यू छोट है, बस इतना जान लो, ठीक है। आगे कह रहा है पी एस, पहले उनको देखो पी एस कहाँ है, ये पी और एस, ये डाट में लाइन है, डाट डाट है, इमेजिन लाइन है। ये कोण P O sorry Q P R, angle Q P R, यानी ये क्यू पी आर मतलब ये वाला जो कोण है पी पे जो बन रहा है उसको बाइसेक्ट कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है, ठीक है, इतना दिया है। कह रहा सिद्ध कीजिए, मतलब प्रूव कीजिए angle P S R is greater than P S Q है, ये हमें प्रूव करना है। सिंपल सा है, आप क्या करोगे, पहले लिखो जो दिया है, यहाँ पे लिखो त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज पी क्यू आर में क्या है बच्चा, दिया है P R is greater than P Q, ये दिया है। आपको पता है पी आर बड़ा है, पी क्यू क्या है, छोटा है, ठीक है, इसमें कोई लफड़ा नहीं ना। हम सभी जानते हैं कि हमने त्रिभुज का गुण पढ़ा है, प्रॉपर्टी पढ़ा है कि बड़ी भुजा के सामने का कोण बड़ा होता है। तो भैया <clears throat> अगर हम देखें पी आर, तो पी आर के सामने कौन सा एंगल है, अरे तुम सीधा सीधा देखो यार, ये रेखा पी आर है, इसके सामने कोण चार है ना, तो एंगल फोर क्या होगा, बड़ा होगा एंगल तीन से। तीन का मतलब पी क्यू के सामने का कोण, यानी पी क्यू के सामने का एंगल ये तीन। ये कंडीशन होगी अप्लाई। रीजन लिख लोगे आप नीचे या फिर इसके आ, आ, बगल में, बड़ी भुजा के सामने का कोण, ठीक है, ऐसे लिख लो बस, बड़ी भुजा के सामने का कोण लिख लो भाई, बड़ी भुजा के सामने का कोण, मतलब आप समझ गए, मैंने बोला आपने सुन लिया, बड़ी भुजा के सामने का कोण, ये हो गया। अब यहाँ पे एक चीज और है, वो क्या है, अगर आप देखो तो एंगल वन इक्वल एंगल टू है भैया, कोण एक कोण दो बराबर है। क्यों? ये मैंने कोण नाम इसलिए दे दिए जिससे आपको समझ में आए कि हम कहाँ के बारे में बात कर रहे हैं। ये एंगल फोर इधर वाला है, एंगल फाइव इधर वाला है। जो ये लाइन आ रही ना, ये ऊपर वाली, इससे जो कोण बन रहा है इसको पाँच लिखा गया है और जो इधर साइड बन रहा है उसको छः लिखा गया है। ठीक है, ये बराबर इसलिए है चूंकि जो पी एफ रेखा इसे समद्विभाजित कर रही। आप इसे लिख दोगे, रीजन लिख दो, पी एस क्या कर रही है, कोण कामा लगा के, पी एस के बाद कामा लगाना, कोण क्यू पी आर को समद्विभाजित कर रही है। क्या कर रही है? समद्विभाजित। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे ये इक्वल है because P S bisects angle Q P R. Okay, इतना हो गया। अब देखो, अब हम बात करेंगे एक एक त्रिभुज में, चूंकि हमारे सामने दो त्रिभुज हैं। अगर हम बीच वाली को एक लाइन मान लें, मान लो इसको हमने पूरा पूरा अच्छे से खींच लिया, ये लो, तो भैया एक त्रिभुज इधर बन रहा है बाबू, इधर बन रहा है ना, एक इधर साइड एक उधर साइड बन रहा है। तो हम पहले एक लेंगे पी क्यू एस और उसके बाद फिर ये पी आर एस, दोनों को अलग अलग लेकर के हल करेंगे। अब देखो यहाँ थोड़ी जगह कम है, इसको मैं मिटाऊंगा, आप लोग इसको लिख लो जल्दी से, आ, या फिर नोट कर लो, फिर मैं इसको मिटा के करूं, या फिर इधर साइड जगह है तो मैं यहाँ कर देता हूँ। ये लो, चलो ये लो, इधर जगह है तो मैं यहाँ कर देता हूँ। यहाँ दिख तो रहा है ना जहाँ मैंने लाइन खींचा है, लाइन के उधर दिख रहा है ना पूरा? नहीं दिख रहा, हल्के नीचे दिख रहा है बस। चलो ठीक है, गुड। यहाँ से इधर करूँगा, आप सभी लिखो एंगल पी क्यू एस में ना, हाँ पी क्यू एस में देखो बच्चा, इसमें एंगल सिक्स जो है पी क्यू एस में एंगल जो सिक्स है बच्चा, इधर वाला एंगल वो वन एंड फोर के बराबर होगा। देखो मैं बताऊंगा क्यों अभी, ये एंगल वन प्लस एंगल फोर होगा। ये क्यों होगा पता है आपको? आपने त्रिभुज की प्रॉपर्टी पढ़ा है, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, आप अगर ये कोण लो, ये कोण जो मैं बता रहा हूँ, इधर साइड जगह हो तो मैं बना देता हूँ, कहाँ बनाऊँ, नीचे बना के समझा देता हूँ। देखो अगर मैं एंगल सिक्स की बात करूँ, एंगल सिक्स चूंकि यहाँ बन रहा है, ये लाइन भी ऐसे गई है, और हमने ये कोण लिया पी क्यू एस, तो हमें पता है ये क्या है, बाह्य कोण है, ये एक्सटीरियर है कि इंटीरियर है? ये एक्सटीरियर एंगल है बच्चा, ये छठा क्या है, एक्सटीरियर एंगल है। तो जो एक्सटीरियर एंगल का सम होता है, यानी एंगल छः जब तुम जोड़ोगे तो इनके ये जो कोण है इसको छोड़ करके, इसके पीछे वाला जो एक कोण है उसको छोड़ करके बाकी शेष इसके और इसके योग के बराबर होता है। ये त्रिभुज की प्रॉपर्टी आपने बेसिक वाला पढ़ा होगा जब मैंने स्टार्ट किया था इंट्रो में, उसमें पढ़ाया था ना, नहीं पढ़ा तो कमेंट करके बताना, मिल जाएगा। ठीक है, ये समझ में आया। तो इस कारण से हम जो एंगल सिक्स का वैल्यू है वन प्लस फोर के बराबर कर सकते हैं। ठीक है, इसको तुम लोग दोगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। चलो लिखो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, हम फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब ये फर्स्ट हो गया, ये आप सभी जानते हो।
इसी तरह से लिख लो, इसी प्रकार, इसी प्रकार त्रिभुज पी आर एस में, किसमें, पी आर एस में, पी आर एस में बच्चा क्या है भैया, इसमें भी एक बाह्य कोण है पांच वाला, अगर देखो तो जैसे मैंने अलग बनाया था, तो इसमें तुम लिख सकते हो एंगल फाइव इक्वल एंगल <clears throat> कौन कौन सा, एंगल पाँच का, अगर इसको पाँच को बाह्य कोण मानोगे तो इसके अंदर के दो और तीन ना, एंगल टू प्लस एंगल थ्री, ये इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब देखो ये दो पार्ट में हल हो गया, एक तो हाँ इधर हल हुआ था, ये इतना था, समझ रहे हो ना, एक तो ये हल हुआ था इतना और एक इधर हल हुआ है। इसको लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। बहुत जल्दी करो भाई, आगे बढ़ते हैं फटाफट, बहुत जल्दी करो फास्ट। चलो अगर अब आप समीकरण एक और दो देखो पीछे बैक करके, तो हमें इक्वेशन नंबर फर्स्ट का वैल्यू इतना दिया है, इक्वेशन नंबर सेकंड का वैल्यू इतना दिया है, दिया है ना भाई। एंगल सिक्स बराबर इतना दिया, एंगल फाइव बराबर इतना दिया है, ये दिया है ना। तो हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। और अगर हम इसकी जगह पे मान रख दें एंगल सिक्स और ये ग्रेटर देन और ये एंगल फाइव, तो ये भी ठीक है। क्यों ऐसा किया? समीकरण एक और दो अगर आप देखो तो आपको मिल जाएगा, ये समीकरण एक का मान है, ये समीकरण दो का मान है, इतना दो का मान है, इतना एक का मान है। और मैंने समीकरण एक और दो से इसको भी बराबर कर सकते हैं। आप नीचे आप देखो, यही तो करना था, ये यही तो करना था ना। क्यों करना था? देखो हमें क्या करना है, यस और जो उसमें दूसरा वाला कोण है इन दोनों में, यानी पी एस आर और पी एस क्यू, इन दोनों को कंपेयर करके हमें पी एस आर को क्या करना है, बड़ा दिखाना है। तो हो गया बड़ा, नीचे लिख लो सिद्ध हुआ, क्या लिखोगे, सिद्ध हुआ या फिर इति सिद्धम। ओके, तो सभी बच्चे नोट कर लो, ध्यान से समझिए, बहुत आसान सवाल है, एकदम सिंपल सा है। कह रहा कि दर्शाइए कि एक रेखा पर दिए हुए बिंदु से जो उस रेखा पर स्थित नहीं है। बड़ा अजीब सा सवाल है, समझना पड़ेगा। जितने रेखाखंड खींचे जा सकते हैं उनमें से लंब रेखाखंड सबसे छोटा होता है। देखो पहले मतलब समझो, दर्शाइए का मतलब होता है दिखाना या सिद्ध करना या प्रूफ करना, रिप्रेजेंट करना। ओके, बिंदु से मतलब पॉइंट से, रेखा मतलब होता है लाइन, रेखाखंड मतलब होता है लाइन सेगमेंट। ठीक है, कह रहा दिखाइए कि एक रेखा पर दिए हुए बिंदु से जो उस रेखा पर स्थित नहीं है। अब देखो पहले इसका मतलब समझो, ये फिगर में मिटा दे रहा हूं, ऐसे बनेगा। देखो पहले समझो, कह रहा है कि दिखाइए, तो चलो भाई मैं दिखाता हूं।
एक रेखा पर दिए हुए बिंदु से, पहले तो एक रेखा खींच लिया मैंने, यल नाम है इसका, कह रहा है इसको दिखाओ कि एक रेखा पर दिए हुए बिंदु से, अब दिया हुआ बिंदु कहाँ है ये नहीं पता है, लेकिन ये कह रहा है कि दिए हुए बिंदु से जो उस रेखा पर नहीं है, यानी एक ऐसा बिंदु है जो इस रेखा पे नहीं है, वो कहीं और है, इस रेखा के अलावा एक बिंदु है कहीं, ठीक है। कह रहा है इसमें से जितने भी रेखाखंड खींचे जा सकते हैं उनमें से लंब रेखाखंड सबसे छोटा होता है, यानी लंब रेखाखंड से यह स्पष्ट होता है कि उस बिंदु से सीधी सीधी लाइन भी खींची जाएगी। हाँ, तो मान लो कि वो बिंदु यहाँ है, तो यहाँ से लंब रेखाखंड की बात किया तो मैंने एक लंब रेखाखंड खींच दिया, इस पे से हम यहाँ एक भी और भी खींच सकते हैं। कह रहा कि जितने भी रेखाखंड खींचे जा सकते हैं, यहाँ से ये भी खींच सकते हो, इधर को भी खींच सकते हो, इसमें आप ढेर सारी खींच सकते हो लाइनें, लेकिन कोई मतलब नहीं है, हमें जो प्रूव करना है हम दो लाइन को लेके कर देंगे, ढेर सारा खींचेंगे तो कंफ्यूज होगा। तो चलो इनके नामकरण कर लो, आप कुछ भी लिख लो, मान लो ये क्यू है, ये पी है और ये आर है। अब समझना, यहाँ पर हम हमको ये प्रूव करना है कि जो ये रेखाखंड है, मैंने जो लाइन खींचा है क्यू आर, ये छोटा है और ये पी क्यू बड़ा है। क्यों? क्योंकि कह रहा है जो लंब वाला है वो सबसे छोटा होता है, ये दिखाना है, प्रूव करना है। चलो लिखो इधर साइड में, जल्दी से लिखो, सिद्ध करना है भाई, उसको छोटा दिखाना है, बस उसको बड़ा कर देना है। चलो फटाफट लिख लो बच्चा, लिखो सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना भैया? Q R is less than P Q, यानी पी क्यू को हमें बड़ा प्रूव करके दिखा देना है। तो चलो फिर क्या देर किस बात की। देखो अगर हम त्रिभुज ले लें पी क्यू आर, तो पी क्यू आर एक त्रिभुज है, हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं angle P plus angle Q plus angle R equal 180। इसमें किसी को कोई हैरानी नहीं ना। चलो अब अगर इन तीनों को हम जोड़ेंगे 180 होगा, वो आप सभी को पता है, हाँ पता है ना। लेकिन बच्चा यहाँ पे जो आर है इसका मान 90 है, क्योंकि देखो ये समकोण बना रहा है, तो तुम क्या करोगे, ये आर की जगह पे 90 रख दोगे, इक्वल 180। यहाँ पे फाइनल में angle P plus angle Q equal 180 minus नब्बे, यानी आपको पता है कि एंगल P धन एंगल Q equal 90 आएगा। कितना आएगा? 90 आएगा। इसमें किसी को कोई मुसीबत है? नहीं है। देखिए यहाँ पे एक चीज प्रूफ होता है, वो क्या है? वो ये है, क्या है? ये है कि ये कोण आर तो अकेले 90 का है, लेकिन जो कोण P है और कोण Q है, ये दोनों का योगफल करने पे 90 आता है।
मतलब सिद्ध क्या होगा, देखो या तो ये 45 ये भी 45 का हो जाएगा, या ये 30 का हो गया, ये 60 का हो गया, ऐसे कुछ होगा। मान लेते हैं एक मिनट हम, ये भी 45 का है और ये भी 45 का है, क्योंकि तीनों को सब जोड़ने पे 180 होना चाहिए। तो देखो अब मतलब समझो, यहाँ से, यहाँ से अब आप प्रूव कर सकते हो क्या, यहाँ पे आप प्रूव कर सकते हो तब क्या, क्या सिद्ध करोगे भाई, एंगल क्यू, एंगल क्यू, अ, बात किसकी हो रही थी, आ, हमें रेखाखंड दिखाना है ना, चलो लिखो। एंग सबसे बड़ा कौन है पहले ये बताओ, सबसे बड़ा कौन है भैया, सबसे बड़ा आर है ना, कोण आर सबसे बड़ा है और ये दोनों बराबर हैं। तो हम कुल मिलाकर के सब ना लिखें, सीधा सीधा अपनी बात लिखें और आपको समझा दें, उसके बाद लिखें, ज़्यादा कुछ मत लिखो। देखिए जो भी कोण सबसे बड़ा होता है, त्रिभुज का नियम आपने पढ़ा है, उसके सामने की भुजा सबसे बड़ी मानी जाती है, होती है ना ये त्रिभुज के नियम अगर आपने नहीं सीखे तो देख लेना। जो कोण सबसे बड़ा है उसकी सम्मुख भुजा सबसे बड़ी होती है। तो 90 अंश की जो सम्मुख भुजा है ये है पी क्यू, 45 अंश की जो सबसे बड़ी भुजा है, ओ सॉरी 45 अंश यानी ये पी की जो सम्मुख भुजा है वो क्यू आर है। तो इस तरह से आप कह सकते हो क्या, यहाँ पे लिख लो, चूंकि angle P is less than angle R, इसलिए, इसलिए यहाँ पे लिखोगे आप P Q is less than, ओ गड़बड़ हो रहा है, ये ग्रेटर देन रहेगा भाई, बड़ा है ना पी क्यू, इधर को करो, इधर को कर दो दो मुंह, ये इधर क्यू आर, पी क्यू बड़ा होगा क्यू आर छोटा होगा। क्यों होगा, ब्रैकेट में लिख दो चाहे तो, ब्रैकेट में लिख दो, क्योंकि, क्योंकि बड़े कोण की सम्मुख भुजा हमेशा बड़ी होती है। समझ गए ना। जब मैंने सीपीसीटी पढ़ाया था उसमें भी बहुत सारे रूल पढ़ाए थे, उसके पहले भी सारे कॉन्सेप्ट सिखाए थे। तो ये क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होता है। आज की ये क्लास बस इतना ही। चलते चलते आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट नॉलेज देना है, वो ध्यान से सुनिए आप लोग। और हाँ, वो ये बताना है कि अगर आप इस तरह से पूरी क्लास एक साथ पाना चाहते हैं और आप कोई भी क्वेश्चन ना आने पे पूछना भी चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारी प्रीमियम क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर पर फ़ोन करके या व्हाट्सअप करके इंक्वायरी कर सकते हैं। आपको पूरा कोर्स मिलेगा, जिसके लिए आपको शुल्क डिपॉजिट करना होगा, फीस पेमेंट करना होगा, बहुत ही थोड़ा अमाउंट पे करना होगा। और अगर आप फ्री पढ़ना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल PVR STUDY YouTube पे सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे लाइक करें, ट्विटर इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। हम हर जगह आपके लिए क्लास उपलब्ध कराने की कोशिश करेंगे। जय हिंद।